जय श्री कृष्णा, राधे राधे। और ये बैठे हैं बच्चे और आज देखो आराम से वो बैठे हैं क्योंकि पूरा रूम जो है उनका गर्म है, लग ही नहीं रहा कि मौसम ठंडा है। ये देखिए सब छुटकू छुटकू सब आके आज इन्होंने जो ड्रेसेस लाए हैं उन्हीं में से एक एक नया नया ड्रेसेस आज और पहना है। अच्छा लग रहा है शायद उन्हें। और ये बैठे हैं हमारे लड्डू और ये रहे कन्हैया, ये रहे केशव और लाडू बैठी हैं झूले में। उनका पर्दा लगा दिया गया है तो रूम आज जो है उनका गर्म है। तो चलिए मैं आपको आगे लीला बता देती हूँ। बहुत ही प्यारी सी, सुंदर सी लीला है। और आज की लीला में मतलब आप हाँ सबसे पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि लाला जो है अभी ज़्यादा नहीं आ रहे हैं। कुछ कुछ मतलब दिनों में वो है, लीला उनकी आ रही हैं। उसका भी कारण है कि सभी जानते हैं कि कार्तिक के महीने में प्रभु जो है आ, मतलब विश्राम करते हैं तो जिस वजह से शायद वो कम आए हैं क्योंकि इस महीने प्रभु की जो लीलाएँ हैं वो काफ़ी कम रहीं। तो फिर बाद में हमने ये चीज़ समझ में भी आई और ये स्पष्ट भी हुआ कि हाँ लेकिन फिर भी प्रभु ने कुछ लीलाएँ जो है समय समय पर दिखाई और बताई और जताई भी और जिसमें प्रभु ने साक्षात लीलाएँ बहुत अधिक की हैं। और मुझे लगता है कि आने वाले समय में भी स्वप्न लीला से ज़्यादा साक्षात लीलाएँ जो हैं कंप्लीट होंगी। तो आज की जो लीला है वो मैं आपको सुंदर सी बता देती हूँ। इसमें है कि हमारी जो सेविका जी हैं वो जाती हैं वृंदावन और जब वो वृंदावन जाती हैं तो वहाँ पर उन्हें एक और छोटे से लड्डू जो है प्राप्त होते हैं। और वो जो छोटे से लड्डू हैं वो जो है उन लड्डू को ले लेती है और फिर बिहारी जी से कहने लगती है, वहाँ पर बिहारी जी साक्षात नहीं है, वहाँ श्री विग्रह के रूप में ही प्रभु जो हैं दिख रहे हैं। सेविका उनसे कहती है कि ये क्या बात है कन्हैया, आप तो बार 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 जो है हमें लड्डू ही दिए जा रहे हो, आपको पता नहीं है लड्डू को रखने से कितनी प्रॉब्लम होती है। और हाथ में उस छोटे से श्री विग्रह लड्डू को लेके खड़ी हुई हैं और कान्हा जी को खूब मतलब बोल रहे हैं। और उधर वो जो छोटा सा लड्डू है वो अपनी आँखें जो है मटका रहा है, कभी एक आँख कभी दूसरी आँख, लेकिन बोल नहीं रहा है। और उधर सामने बिहारी जी सिर्फ मुस्कुरा रहे हैं, वो भी कोई उत्तर नहीं दे रहे हैं। और काफ़ी भीड़ जो है लगी हुई है मंदिर में, लेकिन सेविका बार बार बोले जा रहे हैं ये तो कोई तरीका नहीं हुआ आपका, जब देखो तब आप जो है हमें लड्डू पे लड्डू दिए जा रहे हैं, लेकिन आपको समझ नहीं आ रहा है कि उनको कैसे रखना पड़ता है, कितनी सेवा करनी पड़ती है, कितना पैसा खर्च होता है और पता नहीं क्या क्या। वो अपनी आत्मा के हिसाब से सारी बात जो है प्रभु को बोलती जाती है। उधर वो लड्डू भी कहता है, ठीक है, तुझे मेरे को नहीं ले जाना है। वो जो श्री विग्रह है ना हाथ में छोटे से लड्डू का, तुम नहीं ले जाना है तो छोड़ दो मुझे यहीं पे, मैं यहीं पे कुचलता रहूँगा, कोई भी मुझे कुचल देगा, तुमको क्या है, तुमको भी नहीं ले जाना है, तुम भी छोड़ दो। और वो जाकर जो है छोटा सा लड्डू सेविका उसे नीचे उतार देती है और कहती है, ठीक है जा, तुझे भी जाना है तो जा। तो वो छोड़ देती है तो लड्डू जाके एक कोने में जो है बैठ जाता है और वो तिरछी नज़रों से सेविका को देख रहा है। और उधर सेविका खूब सारी बातें जो है हमारे लाला यानी बिहारी जी को बोले जा रहे हैं। उधर बिहारी जी मतलब बोल रहे हैं कि तुम जो है मुझे इतनी सी बात के लिए इतना सुना रही हो तो लाओ दो मेरा लाला मुझे दे दो। तो सेविका कहते ठीक है, रख लो अपने लाला को, हमको क्या है, आपसे जो मांगते हैं वो तो आप देते नहीं हो, कुछ और ही दे देते हो। तो लाला कहते हैं कि ऐसा नहीं है। तभी वो छोटा सा लाला कहता है हाँ मैं तो कुछ कह ही नहीं रहा हूँ ना, मैं तो मेरी तो कोई सुन ही नहीं रहा, मुझे भी उन्होंने छोड़ दिया, तुम भी मुझे नहीं लेके जा रही हो, कोई बात नहीं। तभी सेविका को उस लाला पे दया आ जाती है और वो उसको बोलती है, चल आ जा, चल हम घर चलते हैं। तो वो छोटा सा लाला भागते हुए श्री विग्रह में ही भागते हुए सेविका की गोद में आ जाता है और कहता है, चल चल चलते हैं हम अपन के घर। और दोनों जो है चलने लगते हैं। तभी सेविका कहती है अच्छा ये बता तू मुझे कि तुझे कैसे पता चला हमारे घर का? तो कह रहे हैं, मुझे ना नंबर मिला था तुम्हारे घर का और मुझे पता चला था तुम्हारे यहाँ लड्डू गोपाल की बहुत सेवा होती है, तो इसीलिए मैं भी आ, मतलब आ गया जाने के लिए। तो वो कहने लगा अगर मैं ना आती तो तो कह रहा मेरे पास एड्रेस था ना तो मैं आ जाता। तो तभी सेविका कहती है ठीक है देख मैं तुझे ना एक शर्त पे अपने घर ले जाऊंगी कि मुझे विश्वास नहीं है पहली बात तो कि अगर तुम जब अपने घर में मतलब हमारे घर में जब कदम रखोगे तो तुम्हें अपना भाग्य स्वयं लेकर आना पड़ेगा, बताओ इस शर्त पे मैं लेकर जाऊंगी। तो वो बोले कि ठीक है मैं ऐसा ही करूँगा कि ठीक है तू लेके तो चल पहले अपने घर। तो सेविका जैसे ही हमारे इस घर में एंटर करती है लाला को लेके तो ये घर जो है बदल जाता है, मतलब बहुत बड़ा घर बन चुका है, चारों तरफ जो है झिलमिलाते हुए, मतलब बहुत बहुत अलग बहुत सुंदर ये घर का सब चेंज हो जाता है, यहाँ तक कि उसके पर्दे से लेकर सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं। तो सेविका बहुत खुश होती है और वो कहती है अरे वाह हमारा तो घर बदल गया। तो वो छोटा सा लाला कहता देखा मैं कहता था ना अगर तू मुझे वहाँ छोड़ आती तो पता है सब मुझे कुचल देते और तू तुझे मुझ पे विश्वास नहीं था, देखा जिस पे विश्वास नहीं होता ना वही विश्वास पात्र निकलता है, और आज देख सब बदल गया ना। तो सेविका कहती है हाँ रे, फिर वो रोने लगती है हाँ तू तो बहुत अच्छा निकला, मेरे को तो लग रहा था कि तू कुछ भी नहीं करेगा, सब हमें ही मतलब इतना कष्ट देंगे, क्योंकि अच्छा एक बात बता, तुम इतने सारे लड्डू हो और कोई भी लड्डू किसी का भी कुछ हो जाता है तो इंसान उनकी सेवा करने के लिए इतने आगे आ जाता है, लेकिन जब हम इंसानों को कुछ हो जाता है तो हमारी सेवा करने के लिए तो कोई नहीं आता। बताना ऐसा क्यों? तो वो छोटा सा लड्डू कहता है, अरे क्योंकि मैं भगवान हूँ ना, तो मुझसे तो थोड़ा डरता है ना इंसान, इसलिए। तो ये बात दोनों में होती है और दोनों बहुत खुशी से जो है लड्डू को लेके आते हैं और सेविका प्रभु को भी प्रणाम करती है। और उसके बाद लड्डू से कहती है, अच्छा ये बता, अब तू कभी जाएगा तो नहीं? कह रहा मैं कभी नहीं जाऊंगा। तो ये आज की सुंदर सी लीला थी। तो देखिए, पहले तो हम ही डर गए <laughs> कि हमें नहीं पता प्रभु ने ये लीला क्यों दिखाई, क्योंकि हमारे प्रश्न होते हैं बार बार कि कान्हा जी ये क्या है, हमें तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है, कान्हा जी ये क्या है, हमें तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है। लेकिन अब हमें समझ आ रहा है कि जिस भी परिवार में जितने भी लड्डू आते हैं तो ये सत्य है कि वो आपका भाग्य लाते हैं, वो उनका भाग्य नहीं, आपका भाग्य बढ़ा कर लाते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आप अगर सूखी रोटी खाते हो तो वो लड्डू अगर आपके भाग्य में अचानक से सूखी रोटी की जगह चुपड़ी रोटी आपको मिल जाती है तो समझ जाइए ये भाग्य किसने जोड़ा, उस लड्डू ने जोड़ दिया आपके जीवन में। तो यहाँ प्रभु ने एक चीज़ सिखाई आपको कि हम जब इस भावना से प्रभु को अपने घर लाते हैं कि प्रभु हमारे पास बहुत कम है, हम इतने में ही सेवा कर पाएंगे, लेकिन प्रभु को पता है आपकी तिजोरी में कितना है और आपके बैंक बैलेंस कितना है। प्रभु को पता है कि आप कितने कंजूस हैं और कितना खर्चदार हैं, ठीक है। प्रभु को सब, मतलब उनको तो रग रग का पता होता है इंसान का। अगर आपके पास ना होते हुए भी आप प्रभु सेवा में बहुत कुछ करते हैं, साथ ही मानव सेवा का भी ध्यान रखते हैं, तो यकीन मानिए प्रभु आपकी सूखी रोटी में भी बेहद खुश हैं। आप समझ रहे हैं मैं जो कह रही हूँ? एक तरफ ऐसे भक्त भी होते हैं कि जिनके पास बहुत कुछ होता है, लेकिन वो प्रभु सेवा में नहीं लगाते और उनको चीज़ों में डाल देते हैं, प्रभु इसके भविष्य के लिए, उसके लिए, पता नहीं क्या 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 क्या, ठीक है। तो प्रभु को ये भी पता है कि यहाँ इंसान का थोड़ा स्वार्थ जुड़ा है या नहीं है, प्रभु को घट घट का पता होता है, ठीक है। उसी आधार पर हमारे जीवन में पैसा और धन दौलत और ज़रूरत के हिसाब से प्रभु हमको प्राप्त करते हैं, मतलब हमको प्रदान करते हैं, जैसा हमारे पास होता है उसी आधार से, जैसा हमारा भाव होता है उसी भाव के अनुसार जीवन में हमें सब कुछ प्राप्त होने लगता है। जो प्रभु प्राप्ति के लिए कार्य करते हैं उनके लिए बैंक बैलेंस मायने नहीं रखते हैं, ठीक है जी। आपके पास जो है आप सब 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 प्रभु पर लुटाते हैं या मानव समाज में मानव कार्य के लिए कार्य करते हैं, संतों की सेवा में लगाते हैं, या बहुत सारे ऐसे चीज़ जितनी आपकी आर्थिक स्थिति होती है, ठीक है। एक भक्त ऐसा होता है जिसके पास वास्तव में कुछ नहीं होता है, लेकिन फिर भी वो प्रभु सेवा करता है और प्रभु उसकी उतनी सेवा से भी बेहद बेहद तो प्रभु ऐसे भक्तों से सबसे ही खुश रहते हैं। प्रभु को किसी भी भक्त से कोई आ, मतलब ये नहीं चाहिए, प्रभु को धन दौलत की आवश्यकता नहीं होती है। याद रखिए, प्रभु सिर्फ एक टेस्ट लेते हैं इंसान के भाव के, कि इंसान के भाव मेरे प्रति कितने मतलब उच्च हैं, ठीक है। अब एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, जिस भक्त के भाव प्रभु को लेकर बहुत उच्च होते हैं, तो एक साधारण सा नॉर्मल सा आंसर है कि उनके मानव के लिए भाव कितने ऊंचे होंगे। जो प्रभु को प्रेम करते हैं वो मानवों को भी बहुत प्रेम करते हैं। उनके लिए संत सेवा भी बहुत आगे होती है, उनके लिए हर उस इंसान की सेवा बहुत आगे होती है। जितना उनका सामर्थ्य होता है वो ज़रूर करते हैं। जैसे बहुत से लोग ये मुझे लिखते हैं कि जितना आप प्रभु के लिए पैसा मतलब या जो भी करती हैं उतना मानव के लिए कर देती, किसी किसी के लिए ये कर देती या किसी के लिए वो कर देती। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये है, हम प्रभु के लिए जो कार्य करते हैं उसे भी दिखाने की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन अगर हमारे सेवा करने का तरीका या हमारी सेवा से बहुत से भक्तों को फ़ायदा होता है या उनको सीख मिलती है, तो वो सेवा दिखाने में कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि प्रभु सेवा में तो सारी दुनिया लगी हुई है। अब आती है मानव सेवा की बात। मानव सेवा को कभी भी शो ऑफ नहीं करना चाहिए, क्योंकि वही मनुष्य जो आज प्रश्न करते हैं वही मनुष्य फिर लिखने लगेंगे ये लो जी, मतलब मानव सेवा को भी दिखाते हैं, ठीक है। यानी कि परोपकार कभी भी दिखाया नहीं जाता है। और अब आप मैं आपको बता दूं कि प्रभु सेवा दिखा सकते हैं। प्रभु सेवा मतलब मेरे कहने का मतलब ये नहीं कि आप, आप मेरे भाव तो आप नहीं देख सकते, उनको देख नहीं सकते, लेकिन हाँ कुछ क्रिया प्रतिक्रिया देखने से इंसान के अंदर प्रभु के प्रति जो भक्ति आती है वो बहुत आगे होती है और वो बहुत श्रेष्ठकर होती है। और वहाँ पर इंसान की जो भावना होती है उसे इंसान देखकर थोड़ा सा महसूस कर सकता है, ठीक है। हम प्रभु पे परोपकार नहीं कर सकते, आप समझ जाइएगा। मानव पे एक पल के लिए परोपकार हो सकता है, वो भी सोच नहीं सकता, लेकिन प्रभु हम पर परोपकार करते हैं, ठीक है। हम पर उनका परोपकार है कि हम उनकी सेवा के लिए आगे आते हैं, या प्रभु हम पर ये दया कर देते हैं कि आओ तुम मेरी सेवा का कुछ अंश प्राप्त करने की कोशिश करो।
ये उत्तर उन लोगों के लिए है जिनके ये प्रश्न होते हैं। तो ये समझ जाइए कि जो मानव प्रभु को प्रेम करता है, वो दुनिया के हर स्थिति, यानी हर मतलब उसके अंदर प्रभु ऐसी विचार और ऐसे भाव पूर्ण रूप से भर देते हैं कि सारी दुनिया में जितने भी संत हैं या जितनी सेवा वो कर सकते हैं, उस चीज़ को ज़रूर दर्शाना मतलब दर्शाते नहीं हैं भले ही। अब देखिए, मैं नहीं दिखा सकती हूँ क्योंकि अगर आप दिखाते हो तो आदमी के अंदर अभिमान आ जाता है। लेकिन प्रभु सेवा करने से अभिमान नहीं आता, अपनी त्रुटियाँ पता चलती हैं, अपनी कमियाँ सामने आती हैं, ठीक है? और कमियाँ सामने आने से इंसान सीखता है, आगे बढ़ता है उस चीज़ को। तो ये आपके प्रश्नों के उत्तर मैं दे चुकी हूँ इसमें। और जब इंसान भक्ति करने लगता है तो उसके भाव, उसकी मान मतलब उसके मन की गति, उसके दिल की गति, उसके हृदय की गति सीधे सीधे प्रभु से जुड़ जाती है। और फिर वो व्यक्ति अपने लिए या अपने द्वारा कोई कार्य नहीं करता है। वो जितने भी कार्य करता है वो प्रभु की स्वीकृति से करना शुरू कर देता है। मेरे साथ भी वही होता है और मेरे जैसे न जाने लाखों भक्तों के साथ ऐसा ही होता है। उनका हृदय इतना ज़्यादा होता है कि प्रभु ने शायद हमको इतना नहीं दिया होता कि हम दोनों हाथों से लुटा पाते। लेकिन जितना होता है उतना जो है ज़रूर करते हैं भक्त, इतना मुझे पूर्ण विश्वास है। क्योंकि हम हर चीज़ को अपने से तौल कर चलते हैं। मैं कैसा मतलब कहते हैं ना वो वाली कहावत, जग कैसा मेरे जैसा। ठीक है? यानी आपको जग वैसा ही नज़र आएगा जैसे आप स्वयं हैं, स्वयं मतलब होंगे। तो मुझे लगता है सारे जग में इस तरह के न जाने कितने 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 नहीं, मैं कहती हूँ चारों तरफ़ वैसे ही भक्त हैं। तो आज ये जो चीज़ प्रभु ने दिखाई, इसमें तो आपको पता चल गया। दूसरी बात आती है विश्वास की। जब हम प्रभु पर अटूट विश्वास रखते हैं तो यकीन मानिए जो चीज़ नहीं होनी होती है वो भी प्रभु पूर्ण कर देते हैं। ठीक है जी, यहाँ पर विश्वास दिखाया है प्रभु ने। कोई भी लड्डू गोपाल आपके घर में प्रवेश करता है, कोई भी बच्चा आपके घर में प्रवेश करता है तो उसका स्वयं का भाग्य और आपकी अच्छी भावना आपके जीवन को बदलती है और वो ज़रूर और ज़रूर अच्छाई में ही बदलती है। तो आपको आपकी आज की ये प्यारी सी शिक्षा ज़रूर मिल गई। तो ये प्रभु का ही आ, कहना था, उन्हीं के द्वारा दिया गया ज्ञान है, जिसे समझना हम सबका दायित्व बनता है। हम समझें और उसी आधार पर हम जीवन को आगे लेके जाएँ। तो आप सभी को खूब सारा प्रेम, खूब सारा प्रभु की कृपा आप सबको प्राप्त हो। बहुत बहुत सारी ब्लेसिंग सभी के लिए। राधे राधे।